हेलो दोस्तों, textile design YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में देखने वाले हैं हम फोटोशॉप में shibori pattern कैसे बना सकते हैं, tie dye pattern कैसे बना सकते हैं, shibori pattern कहे या फिर tie dye pattern कहे। तो आज का यह पूरा वीडियो हमारा shibori pattern के ऊपर रहेगा। और ये shibori pattern का आइडिया दिया था मुझे सुनील कुमार कनौजिया ने, जिसने मुझे कमेंट करके बताया था कि सीमलेस shibori pattern पर वीडियो बनाओ। तो दोस्तों, वैसे तो shibori pattern बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, पर आप इजीली shibori pattern Photoshop में कैसे बना सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो उसके पहले दोस्तों हम देख लेते हैं इंटरनेट पर कि shibori pattern होती कैसी है। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो हम शटरस्टॉक में सर्च कर लेते हैं कि shibori pattern कैसी होती है। यहाँ पर हम शटरस्टॉक की वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर टाइप कर देते हैं shibori pattern. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारी shibori pattern हमें मिल गई है। अब हम इसे शटरस्टॉक से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं वो मैंने पिछली वीडियो में बताया था, तो आप वो वीडियो देख ले। आप बिना वाटरमार्क के यह सारी pattern यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें बहुत सारे वाटरमार्क है, पर मैंने आपको बताया है कि वाटरमार्क को रिमूव कैसे किया जाता है। अगर हम मेन पेज पे आ जाए तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि shibori pattern के बहुत सारे टाइप्स हैं, ट्रायंगल, सर्कल और भी बहुत सारे shibori pattern बनते हैं। तो ये तो हो गई हमारी shibori pattern कैसी होती है उसके बारे में। अब हम देखते हैं कि shibori pattern हम फोटोशॉप में कैसे बना सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, shibori pattern बनाने के लिए हमें पहले ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी। अगर हम ब्रश बनाने जाएंगे तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा एक ब्रश बनाते बनाते। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप shibori pattern के ब्रश इंटरनेट से डाउनलोड कर लें, उसमें आपको आसानी रहेगी और मेहनत भी कम करनी पड़ेगी। तो देख लेते हैं दोस्तों, मैंने यहाँ पर ये वाली जो फाइल है वो इंटरनेट से डाउनलोड करके रखी है। अब इस ब्रश को हमें फोटोशॉप में लोड करना है। इससे पहले हम इसकी प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारे ए बी आर फाइल है। आप जब भी इंटरनेट से ब्रश डाउनलोड करें, ए बी आर फाइल ही डाउनलोड करें। तो ठीक है दोस्तों, अब इसको हम फोटोशॉप में लोड करने वाले हैं। तो लोड कैसे करेंगे, मैंने यहाँ पर एक पेज ले लिया है 40 इंचेस बाय 40 इंचेस और 150 का रिजोल्यूशन। अब देखिए हमें पहले ब्रश पर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर ये जो आपको दिखाई दे रहा है मैं जूम कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। देखिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है, फिर उसके बाद यहाँ पर ये जो सेटिंग का जो ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक करना है और इसमें आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है लोड ब्रश पर। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पूछेगा कहाँ से हमें लोड करना है। मैं डेस्कटॉप पर चला जाता हूँ और देखिए यहाँ पर हमारी टाई डाई स्टेम ब्रशेस है, वो भी ए बी आर फाइल, तो वो हमें यहाँ पर शो कर रहा है। मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से लोड कर देता हूँ। तो अब इसे मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। तो आप देखिए दोस्तों, मैं जूम कर लेता हूँ पहले थोड़ा सा। अगर आप यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हैं कि चौबीस जीरो सिक्स, चौबीस अड़सठ से लेके यहाँ तक चौबीस सेवेंटी टू तक ये सारे हमारे shibori pattern के लिए बने बनाए ब्रश है। अब इसी का हम यूज़ करके pattern बनाएंगे। अभी मैं इसको माइनस कर देता हूँ। अब सबसे पहले मैं यहाँ पर ले लेता हूँ एक ये वाला ब्रश, ठीक है। देखिए, और यहाँ पर फोरग्राउंड में मैंने कलर चूज कर लिया है ब्लू। अब एक यहाँ पर मैं न्यू पेज ले लेता हूँ कंट्रोल शिफ्ट एन के साथ, और ये ब्रश हम यहाँ पर लगा देते हैं। देखिए दोस्तों कितनी मज़ेदार सी ये pattern बन गई है। अगर आप इसके ऊपर दो बार और क्लिक करें तो ये थोड़ा डार्क कलर बन जाएगा, या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि इस लेयर वन की हम तीन कॉपी बना ले, एक दो और एक तीन। अब इसको हम मर्ज कर देते हैं। अब मैं मूव टूल सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसी की हम pattern बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसको कंट्रोल टी करता हूँ और यहाँ पर मैं उसके गाइडलाइन रख देता हूँ। अब इसी की मैं एक कॉपी ले लेता हूँ, उसको कंट्रोल टी करके मैं यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ और यहाँ पर एक वर्टिकल गाइड रख देता हूँ। और इसी की एक कॉपी लेके मैं यहाँ पर रख देता हूँ और यहाँ पर भी मैं एक गाइड रख देता हूँ। एक और कॉपी मैं ले लेता हूँ और यहाँ पर रख के वहाँ पर भी मैं एक गाइड लगा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों हमारा यहाँ से यहाँ तक का एक रिपीट क्रिएट हो गया।
पर यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा पहला वाला pattern था, पहला वाला जो ब्रश था, उसका जो ये ऊपर का हिस्सा है वो कट रहा है और यहाँ पर नीचे वो जॉइंट नहीं हो रहा है। तो इसी को हमें पहले जॉइंट करना पड़ेगा। तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इसी लेयर को, इसी में कंट्रोल से मैं इसका सिलेक्शन ले लेता हूँ। फिर जो हमारा बाहर जो जा रहा है उसको हम सिलेक्ट करेंगे, अंदर वाला जो है उसको माइनस करके। अब इसी को मैं कंट्रोल टी करके शिफ्ट के साथ यहाँ पर मैं प्लेस कर देता हूँ। इसी तरह हम यहाँ पर भी करेंगे। इसका हमने सिलेक्शन ले लिया, सॉरी हमें लेना है इस फाइल का सिलेक्शन, और रेक्टेंगल मार्की टूल सिलेक्ट करके ये अंदर का हिस्सा हम डिलीट कर देंगे। फिर इसको कंट्रोल टी करके हम यहाँ पर नीचे बैठा देंगे। अब ठीक है दोस्तों, तो ये बन गई हमारी shibori pattern. हमको अब इसे सिलेक्ट करके pattern बनानी है, ऑल्ट ई डी प्रेस करके और एंटर कर देना है। अब दोस्तों मैं एक न्यू पेज ले लेता हूँ, यही साइज ठीक है, चलो मैं ओके कर देता हूँ और यहाँ पर मैं pattern फिल करके आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, कितनी बहुत सी मज़ेदार सी shibori pattern हमारी बन गई है। अगर हम ब्रश के थ्रू नहीं करते तो इसमें बहुत सारा टाइम लग जाता ये पूरा एक सर्कल बनाने में। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ एक और ब्रश। इन सबको मैं सिलेक्ट करके कंट्रोल जी कर देता हूँ और इसको बंद कर देता हूँ और ये सारी गाइडलाइन भी मैं हटा देता हूँ ऑल्ट वी डी प्रेस करके। ठीक है, अब फिर से हम ब्रश में जाएंगे और यहाँ पर कोई और एक ब्रश सिलेक्ट कर लेते हैं। मैं ये वाला ब्रश सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब एक न्यू लेयर ले लेते हैं हम। आप यहाँ पर जो भी फोरग्राउंड में कलर रखेंगे वही कलर हमारा यहाँ पर आएगा। मैं अभी ब्लू को ही सिलेक्ट रखता हूँ और यहाँ पर हम देखते हैं ये वाला ब्रश। देखिए ये भी दोस्तों बहुत मज़ेदार सा ब्रश है। अब इसकी हम pattern बनाएंगे। इसको करेंगे कंट्रोल टी, फिर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल गाइड रख देंगे। उसके बाद इसकी एक कॉपी करेंगे, फिर इसको कंट्रोल टी करके यहाँ पर प्लेस करेंगे और यहाँ पर गाइडलाइन रख देंगे। उसके बाद हम इसमें इन दोनों को सिलेक्ट करके यहाँ पर हम नीचे प्लेसमेंट दे देंगे और यहाँ पर भी एक हॉरिजॉन्टल गाइड रख देंगे। तो ये वाला हिस्सा बन गया हमारा pattern का। अब इसी को हम pattern बना लेते हैं और एंटर कर देते हैं। फिर से हम यहीं पर जाएंगे और यहाँ पर pattern फिल कितनी आसानी से हम pattern बना सकते हैं। मैं सारे ब्रशेस आपको एक एक करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पर 35 ब्रश है वो कौन-कौन से है। इसको मैं कंट्रोल जी करके ग्रुप को बंद कर दिया और एक न्यू लेयर ले लिया। अभी मैं गाइडलाइन हटा देता हूँ ऑल्ट वी डी प्रेस करके। अब वन बाय वन हम ब्रश देखेंगे। तो देखिए पहला वाला ब्रश ये है दोस्तों, इसको मैं छोटा कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। मैं एक काम ये करता हूँ कि यहाँ पर मैं 3 बार क्लिक कर दूंगा ताकि वो कलर डार्क हो जाए। 1 2 3। देखिए दोस्तों ऐसा। फिर ये वाला ब्रश फिर से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तीसरा हमारा ब्रश, फिर ये चौथा, फिर ये पांचवा। मैं पेज की साइज बढ़ा देता हूँ, कंट्रोल ऑल्ट सी प्रेस करके यहाँ पर 80 बाय 80 कर देता हूँ। इन सबको मैं रख देता हूँ यहाँ पर। ये ब्रश देखिए दोस्तों, ये ब्रश, ये दोस्तों टोटल 32 ब्रश है। आप इसकी साइज बड़ी छोटी भी कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे ब्रश है। अगर आप ये ब्रश डाउनलोड करना चाहे तो मैं ये नीचे डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड की लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। सुनील कुमार ने बोला था कि shibori pattern के बारे में भी एक वीडियो बनाऊं, इसलिए मैंने वीडियो बनाई है उनके लिए। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी कहीं प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करूंगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत सारा टाइम लग जाता है। कम से कम मेरा तो 3 से 4 घंटा निकल जाता है वीडियो बनाने में। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए textile design YouTube चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.